नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं सुजीत कुमार Incredible Gs में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब यहां से मात्र 6 महीना बच गया। अब ये मैं नहीं बताने वाला हूं क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कौन सी बुक पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है, क्या सुजीत सर 6 महीने में bpsc को फोड़ा जा सकता है? मंथन इसी पे हो और इस पे कम से कम 72 घंटे का मंथन हो। इसका मतलब है कम से कम 3 दिन तक। और इसको अच्छे से समझिए, इसके हर एक पहलू को समझने की कोशिश कीजिए। क्या इस फील्ड में अगर उतर रहे हैं तो क्या 6 महीने में bpsc को आर या पार करके दिखाइएगा, तब इस फील्ड में आइए। इस 6 महीने में क्या अपने आप को पेशेंस के साथ मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो इस फील्ड में आइए। क्या इस 6 महीने में आपको अनसक्सेस भी लग सकती है और वो भी बड़ा वाला, क्या उसे बर्दाश्त करने की ताकत है तो इस फील्ड में उतरिए। क्या इस 6 महीने में अगर किसी ने किसी भी तरीके का कोई भी अगर आपके ऊपर ताना मारे तो क्या इस 6 महीने में सारी दुनिया को ताना को बर्दाश्त करके झेलने के लिए तैयार हैं, करने के लिए तैयार हैं, तो आप bpsc में उतरिए। अगर इनमें से एक भी लगता है नहीं कर सकता हूं सुजीत सर, तो मत उतरिए। 100 बात में एक बात, यह सब तो सेकेंडरी है जी, प्राइमरी तो यहां है जो कोई आपको ना बताया ना बताएगा। वास्तविकता यही है, जब आप उतर गए हैं तो पार करने की ताकत होनी चाहिए। तनिक सोच के देखो, एक मिनट रोक के जिंदगी, अगर 6 साल में कोई सिद्धार्थ बुद्ध हो सकता है तो क्या 6 महीने में आप sdm नहीं बन सकते क्या? तनिक सोच के देखिए, क्या बहुत बड़ा मुश्किल काम है क्या? क्या इंपॉसिबल है क्या? क्या sdm कोई गधा, बैल, जानवर, कुत्ते, बिल्ली ये बनते हैं क्या? हमारे और आपके जैसा इंसान बनता है। अगर आपको यह बात आपका दिल एहसास करवाता है यस I can, तो उतर जाइए, जीत 100% है। और इस 6 महीने में ये I can कम से कम 6000 बार आपके दिल से निकलनी चाहिए।
तब होता है जीने का मकसद, तब होता है इतने खूबसूरत मां बाप के गर्भ से हम पैदा लिए, और तब होता है कि हां मैंने भी जमाने को दिखा दिया, और तब होता है हमारा भी जलवा चलेगा इस जमाने में। अदरवाइज कोई मतलब नहीं बनता। पहले यह तो क्लियर हो जाए, अगर बुद्ध 6 महीने तपस्या करके भगवान का रूप धारण कर सकते हैं तो 6 महीने में एक छोटा सा एग्जाम नहीं फोड़ सकते क्या? कौन सा बड़ा पहाड़ है या 30 मार खान है? आपसे बड़ा ना कोई था, ना आपसे बड़ा कोई है, और ना आपसे बड़ा कोई होगा। बस आप ठान लो तो जीत है, मान लो तो हार है। जो ऑप्शन है, जिस ऑप्शन को आप चूज करोगे वही होगा। अब आते हैं असली मुद्दे पे। असली मुद्दा क्या है? क्या सुजीत सर PT बस किसी तरीके से पास करवा दो प्रभु, बस बड़ी भरोसा आपके ऊपर, चलो करवा दिया, तथास्तु, PT पास। उसके बाद, उसके बाद किसको दिखाओगे? कागज कि मैंने, हां मैंने PT पास किया, मैं इसमें दिखाने लायक रहोगे? अगर ऑप्शन में, ऑप्शनल पेपर में 40 प्लस नहीं आया तो बाकी तो कॉपी चेक भी नहीं होगा। GS1, GS2 और एसए का जीरो बटे सन्नाटा रहेगा। किसको दिखाओगे, किसको बोलोगे? अब बोलोगे तो जमाना सीधा कहेगा मेंस का जरा रिजल्ट दिखाना। क्या ऐसी पढ़ाई करना है आपको? बल्कि इस 6 महीने में ईमानदारी से कहता हूं, मैं कभी ये नहीं कहता हूं कि आप मुझसे पढ़िए, नहीं, बाय गॉड रियली बताता हूं सर झुका के, मैं ये कहता हूं कि इस प्रोसेस से पढ़िए। आप गलत सोचते तो मैं क्या कर सकता हूं, ये तो आपकी प्रॉब्लम है। ये PT और मेंस दोनों एक साथ पढ़िए। अब ये टाइम ऐसा आ गया है जहां पे दोनों को बराबर बराबर हिस्से में, एक टाइम था जब 80 और 20 का रेशियो बता रहे थे, यहां 80 यहां 20, अब रेशियो बता रहा हूं 50 50, 50 50 टाइम दीजिए एकदम। जो कहते हैं कीजिए, रिजल्ट ना आए तो मिलिएगा हमसे। 50 50 टाइम दो और सिलेक्टेड पढ़ो। इस 6 महीने में सिलेक्टेड पढ़ के रिजल्ट देने से मतलब है जी, ज्ञानी बनने से कोई मतलब नहीं है। अब बात करते हैं, क्लियर हो गया कि ठीक है सुजीत सर PT mains दोनों को लेके चलेंगे, तो ये वीडियो आपके काम का है, वरना इस वीडियो को देखने से कोई मकसद ही नहीं बनता, कुछ नहीं होगा। जैसे थे जैसे हैं वैसे ही रह जाइएगा। ये दोनों एक साथ लेके चलिए, चाहे कुछ भी हो जाए। अब PT में ध्यान रखिएगा, हिस्ट्री, हिस्ट्री में मॉडर्न इंडिया, साइंस में बायो, Current Affairs 1 ईयर का, बिहार स्पेशल, इस 4 पे कम से कम 10 बार पढ़ जाइए अगर रिजल्ट आपको देना है तो, अगर आपको मेंस लिखना है तो, अगर इसमें अपना नाम दर्ज करवाना है तो कम से कम एक एक को चार चार बार पढ़ जाइए।
जिनका बार बार होता है ना, जो भैया, जो दीदी, जो सीनियर, जो टॉपर की बात आप करते हैं, उनका बस एक ही मोटो होता है, सुजीत सर बस इस चार पेपर को चाट जाना है, जहां से क्वेश्चन आए गलत नहीं होगा इसमें, जिसको जो उखाड़ना उखाड़ के दिखा दे और चाट जाते हैं। और आप जैसे बेवकूफ इस चार को एक बार भी नहीं पढ़ के सब पढ़ने के चक्कर में कुछ नहीं पढ़ पाते हैं। रिजल्ट पिछले दो साल से मैंने पास नहीं किया सुजीत सर, और अगले दो साल तक पास नहीं करूंगी सुजीत सर। मत करो, रहो। मन नहीं मानता है सुजीत सर, ये दिल है नहीं मानता है, ये भी पढ़ लें वो भी पढ़ लें। आप कॉन्सेप्चुअल बताते हो, फैक्ट भी बताया करो ना, ज्यादा से ज्यादा कॉपी भरा करो ना। भर तो आई हो, पिछला दो साल से यहीं पे परेशान हो रही हो, क्या अगले दो साल भी परेशान होना तुमको? तो मुबारक हो, जैसे पढ़ रही हो इसी पढ़ो, जैसे पढ़ी थी आज भी रिजल्ट नहीं हुआ, फिर वही काम कर रही हो, कल भी नहीं होगा तुम्हारा। कहोगे सुजीत सर ताने मारो, सवाल ना उठता, तुम मेरी बिटिया हो, ताना मैं किसी हालात में नहीं दूंगा। बस हम तो एक पिता होने के नाते शिक्षक भी और पिता भी दोनों फर्ज अदा कर रहे हैं। अगर जब तक तुम अपना स्टाइल नहीं बदलोगी, जब तक तुम अपने आप को नहीं बदलोगी, रिजल्ट को कैसे बदलना देखना चाहती हो? आप बदलने के लिए तैयार नहीं हो और आप चाहते हो रिजल्ट बदल जाए, कैसे बदलेगा? तनिक सोच के देखो। अगर रिजल्ट बदलना है तो आज की रात कसम खाओ मां भारती की, सब कुछ बदलूंगी सुजीत सर, यकीन मानो तीस सितंबर में नजारा दिखेगा। और अगर आज नहीं बदली तो यकीन मान लो अगला तीस सितंबर तक किसी के बाहों में रहोगी, दो कौड़ी के इंसान के बाहों में रहोगी। दोनों ऑप्शन आज की रात दे रहा हूं, जिस ऑप्शन को आज पकड़ोगी वही तुम्हारा कल होगा, बाकी सोचना तुमको है। इस चारों पे पूरा पकड़ हो, कहो कि सुजीत सर आप, हम भी अपनी संस्था में यही काम कर रहे हैं, इस चारों पे पूरे तरीके से पकड़ होनी चाहिए, इस चारों में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटनी चाहिए, चाहे आसमान रहे या जमीन निकल जाए, यहां से एक भी गलत नहीं होनी चाहिए। अगर इन चारों से आपका रहेगा तो यकीन मान लो आपका सिलेक्शन तय है। PT जाइए mains की तैयारी कीजिए। अब बात रहा तो क्या सुजीत सर पॉलिटी नहीं पढ़े, ज्योग्राफी नहीं पढ़े, इकोनॉमी नहीं पढ़े, मैथ्स ना पढ़े? अरे ना पढ़ो, बेसिक पढ़ लो, लास्ट टाइम में कर लेना, लास्ट टाइम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को थोड़ा सा देख लेना, काम खत्म करो। जय हिंद जय भारत। बाकी जो आपको सोचना है, आपको लगता है कि नहीं मैं सब कुछ पढ़ूंगी, पढ़ते रहो, मिलना फिर अगले साल, फिर कहेंगे आठ हजार पेमेंट दो, आके बैठो टेबल पे।
क्लियर हुआ यहां पे? सबसे पहले ये दिमाग में डाल लो, जहां हो जो भी हो, ये जब तक नहीं करोगी रिजल्ट नहीं होगा, बाकी आपकी इच्छा। बात रही सुजीत सर मेंस की, मेंस को कैसे फोड़ा जाए, ये बात तो बता दिए, ठीक है हम कर लेंगे। मेंस वाला क्या गेम खेलेंगे? सबसे पहले Answer Writing, सीनियर को पकड़ो ना, अच्छे लोग होते हैं वो लोग, बड़े प्यारे होते हैं, इनको पकड़ो। और किसी से काम लेने के लिए कुछ कुर्बानी देनी पड़ती है। कभी चलो भैया दीदी चलो ना चाय पीते हैं, चलो ना पेड़ा खाते हैं, ले चलो उनको खिलाओ, पैसा मत बचाओ। कभी किसी होटल में खाना खिला दो, मैं मानते हैं पैसा नहीं है तुम्हारे पास, किसी संस्था में जाओगे दुनिया भर Answer Writing के नाम पे लूट लेगा, लूट लेगा तुमको, पटना से लेकर दिल्ली तक लूटेगा। और कॉपी चेक कौन करेगा? जो पानी पिलाता है। सच्ची बात बताता हूं, अरे उनसे तो बढ़िया ने दीदी को पकड़ो, भैया को पकड़ो, सीनियर को पकड़ो, ये बेचारे इतने अच्छे होते हैं, अगर इनको थोड़ा सा झुक के इनसे बात करोगे ना और प्यार से बात करोगे ना, अपने आप को समर्पण कर दोगे ना, तो ये लोग मदद करेंगे। इनको कॉपी दिखाओ और इनसे पूछो गलती कहां है, चेक करने के लिए दो। ये डेली करो, डेली करो। तो यहां तो आप खर्चा नहीं करना चाहते हो, आ, चाय मैं पिलाऊंगी भैया को, दीदी को पेड़ा खिलाऊंगी, इससे बढ़िया मैं किसी संस्था में नहीं जुड़ जाऊंगी। जुड़ जाओ, तीन साल से तो मर ही रही हो, तीन साल और मरना। और यहां पे एक जीएस का क्वेश्चन, एक जीएस टू का क्वेश्चन और एक एसए का, ये तीन क्वेश्चन कसम खा लो डेली लिखना है, भले कोई कॉपी चेक करे या ना करे, लेकिन लिखो। और जब कोई कॉपी नहीं चेक, चेक करेगा तब तो सुनामी गुरु जिंदा खड़ा ही है। ये काम करो, इसको अंतिम दम तक मत छोड़ना, PT के टाइम में भी इसको मत छोड़ना, क्योंकि असली खेल bpsc यही है, बाकी सब बकवास है। Answer Writing, मन समर्पण, तन समर्पण, जब तक है जान Answer Writing लिखेंगे, भले PT का रिजल्ट रुक जाए, लेकिन जिस दिन PT निकलेगा ना, उस दिन मैं इस दुनिया में किसी की औकात नहीं रोक के दिखा दे। यह काम आप करना शुरू कीजिए। दूसरा, न्यूज़पेपर, डेली न्यूज़पेपर। और न्यूज़पेपर में ज्यादा ड्रामा नहीं करना है, बैठ के चाय का चुस्की लेके दो घंटे तक बैठ के बहसबाजी नहीं करना है, या फिर सुट्टा मुंह में लगा के कहीं पे बहस पॉलिटिक्स का नहीं करना है, वो सब हरकत मत कीजिएगा भगवान के लिए, प्लीज। यहां सिर्फ Editorial वाला पेज, इसके सिवा नथिंग एल्स, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ Editorial. और इस Editorial को जब पढ़ते हैं तो उसमें राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक सबको पार्ट बाय पार्ट बांटिए। और इस Editorial में राजनीति क्या था उस पॉइंट को निकालिए, आर्थिक क्या था उस पॉइंट को निकालिए, सामाजिक क्या था उस पॉइंट को निकालिए, धार्मिक पक्ष इसमें क्या था उसको निकालिए, और सबको अलग कीजिए, कॉपी बनाइए। फिर देखिए वो कितना बड़ा कमाल का कॉपी होगा। आप कहिएगा Sujit sir GS one GS two का टोटल क्वेश्चन लड़ गया।
अगर ये नहीं कीजिएगा तो फिर कोई मालिक नहीं है। ये दो चीज हमेशा जब तक sdm ना बन जाइए अपने जीवन से जाने मत दीजिए। प्लीज मेरी बात मानिए, अगर मुझे मानते हैं तो प्लीज मैं सर झुका के आपसे कहता हूं, आप किसी संस्था को मत ज्वाइन कीजिए जी, लेकिन आप ये दोनों काम कीजिए, ये दोनों अपने अंदर डीएनए में डाल लीजिए। जब तक sdm नहीं बनेंगे ना तब तक लिखते रहेंगे और तब तक न्यूज़पेपर का Editorial पढ़ के समझते रहेंगे, जिसको जो उखाड़ना उखाड़ ले। ये डाल दीजिए, ये दोनों क्लियर। बात रहता है सब्जेक्ट। सुजीत सर ये 6 महीना बचा हुआ मेरे पास में है PT का, इस 6 महीने में mains में कौन कौन पेपर क्लियर हो जाना चाहिए आपका। सबसे पहला पॉलिटी वाला पोर्शन अच्छे तरीके से, पॉलिटी के बाद डीआई वाला सेशन, ये बड़ा डराऊ पेपर है और बड़ा रिस्की पेपर है डीआई। डीआई को हल्के में मत लीजिए प्लीज प्लीज, क्योंकि एक क्वेश्चन गलत होगा इंटरव्यू कॉल नहीं आएगा, चाहे कितना भी पेपर में नंबर ले आइए। और तीसरा हिस्ट्री वाला पोर्शन, ये तीन को खत्म कर दीजिए। ये तीन खत्म हो जाएगा ना, आपका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पे होगा। दूसरा Current Affairs, ये Editorial से खत्म होगा, ये Editorial से खत्म हो जाएगा। बचा क्या, ज्योग्राफी इकोनॉमी वाला पोर्शन, वो तो आसानी से हो जाएगा आपका। और अब रिजल्ट कौन रोकेगा, जरा मुझसे नजर मिला के बात कीजिए, जरा बात कीजिए ना, कहां कुछ है, कहां मुश्किल है। और अब बात रहा सुजीत सर, सब लोग बुक्स बताते हैं, कौन सा किताब लें, ये तो आपने बताया नहीं। जो किताब जहां जहां जो जो यूट्यूबर बताए हैं, जो जो टीचर बताए हैं, वो किताब का लिस्ट आपके पास में है, मुझे बताने की कोई जरूरत नहीं है। जाइए मार्केट में, मार्केट में जाइए और जिसकी भाषा जितनी आसान हो, जो पढ़ने में मजा हो, उस बुक को उठा के ले आइए, सब कल्याण है। कोई बुक खराब नहीं होती है, कोई बुक अच्छी नहीं होती है। अगर कहें तो ये सिर्फ आपके दिमाग पे डिपेंडेंट है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। सब बुक अच्छी होती है, बशर्ते गलती कहां होती है, गलती वहां हो जाती है कि एक इंसान एक हिस्ट्री के लिए 5 बुक पढ़ता है, वही गलती होती है, वही खता के कारण 5 साल तक पटना में वेट करता है। अगर एक किताब से पढ़ता तो गारंटी सिलेक्शन हो जाता, क्योंकि एक किताब 5 बार पढ़ता। गलती यहां हो रही है जो कोई बताने के लिए तैयार नहीं किसी भी बच्चे को। क्यों? क्योंकि संस्था का शोभा बढ़ाओ, यही बात है। और फिर से जाते जाते सिंपल सा बात कहता हूं, रिस्क लीजिए जी, रिस्क लीजिए। आपको लगता है सिर्फ सुजीत सर बोलना बड़ा आसान है, अरे हम भी रिस्क ले रहे हैं। हां दिल की बात कर रहा हूं, लास्ट जाते जाते हम भी रिस्क लेते हैं और आप ही की तरह रिस्क लेते हैं। पूरे पटना में कोई ऐसी संस्था नहीं है जो ये लिखता हो एन इंस्टीट्यूट फॉर bpsc, सिर्फ bpsc के लिए मेरे पास आओ।
मैं लिखता हूं, मैं पहला इंसान हूं जो लिखता हूं, और यह सब लिखने के पीछे का वजह बस एक ही बात है, यह संस्था जिंदगी भर bpsc के लिए समर्पित है। बस, तो हम रिस्क नहीं ले रहे हैं। अगर आप ले रहे हैं तो हम नहीं ले रहे हैं। हम क्या खिचड़ी पर उसका दुकान खोले हुए हैं कि एसएससी भी, बैंकिंग भी, रेलवे भी, दरोगा भी, सब आओ? नहीं, किसी का एंट्री नहीं यहां पे। यहां वही आएगा जो bpsc के लिए जिएगा, बाकी के लिए एकदम बंद है दरवाजा। वैसे ही आप भी कीजिए, मन समर्पण, तन समर्पण, और ये bpsc तुम्हारे लिए समर्पण। काम खत्म हो गया, हो गया, नहीं हुआ खेल खत्म। जिंदगी का अंतिम अटेम्प्ट, बस लास्ट सत्तरवीं, किसी भी हालत में एक सीट चाहिए, बस चाहिए। दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, हमेशा खुद पे विश्वास रखिए। मां बाप से कभी ऊंची आवाज में बात मत कीजिए, हमेशा मीठी आवाज में बात कीजिए। जय हिंद।